केंद्र सरकार दुबारा अपॉंटेड चीफ सेक्रेटरी ने ये लिखित में दिया है कि टीचर्स की ट्रांसफर पोस्टिंग और सारे सर्विस मैटर्स सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार के अधिकार शेत्र में आते हैं और केंद्र सरकार के नुमाइंदे लजी साहब के अध शड्यंत्र था लेकिन जब उन्हें समझ में आया कि शड्यंत्र के खिलाफ आम आदमी पार्टी लड़ती रहेगी तो वह अपने घड़ियालों आसु बहाने के लिए लगी सहाब के पास गय और उसके बाद बाहर आके जूट बोल रहे हैं जबकि सारे कागजात उनके ही अपॉइंटेड अफसरों द्वारा लिखित कागजात ये दिखा रही हैं कि ट्रांसफर पोस्टिंग केंद्र सरकार द्वारा की गई उनके लगी सहाब द्वारा की गई और लगी सहाब के आदेश द्वारा की गई अगर लगी सहाब के पास पावर नहीं थी ट्रांसपर की अर हमारे पास पावर थी तो लगी सहाब ने ट्रांसफर स्फर arter वापस लेने का आदेश कैसे दे दिए उसकी पावर उनके पास कहाँ से आ गई गई देखिए जो सच्चाई होती है ना उसमें बहुत ताकत होती है सच्चाई आखिरकर पूरे देश के सामने पूरी दुनिया के सामने आही जाती है और भारतिय जन्ता पार्टी का ये शड्यान्त दिल्ली के सरकारी स्कूलों को तबाह करने का शड्यान्त राजदेश के सामने आ गया